सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। आज का ये वीडियो हमारी एक सब्सक्राइबर दोस्त की डिमांड पे मैं बना रहा हूं, जो कि है बहुत ही पुराने समय से प्रयोग लाई जाने वाली एक मेटालिक क्रीम के बारे में, मेटालिक दवा के बारे में, जिसका हम मॉडिफाइड रूप अभी प्रयोग ले रहे हैं, वह है colloidal silver cream. इस colloidal silver cream को आप और हम जिस नाम से जानते हैं वह है megaheal cream, जो एरिस्टो कंपनी द्वारा बनाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, जो megaheal cream है इसका कॉम्पोजिशन है colloidal silver. Megaheal cream दवा का brand name है। इस नाम के अलावा कई अन्य नाम से भी ये क्रीम अवेलेबल है, जिसे हम megaheal का सब्सटीट्यूट या तो megaheal cream का अल्टरनेट भी कहते हैं। जैसे कि कुछ ब्रांड है जिसमें Silverex heal cream, real heal silver cream, Hydroheal cream तथा Nemiheal cream, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जिसको हम megaheal का सब्सटीट्यूट तथा अल्टरनेट भी कहते हैं। इन सभी के बारे में ही इस एक वीडियो में हम जानेंगे, जैसे कि इसका जो कॉम्पोजिशन है colloidal silver, यह क्या है, इस क्रीम का प्रयोग कब कब लिया जाता है, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं, इस क्रीम को कैसे लगाना चाहिए, कितने लंबे समय तक लगाना चाहिए, और भी कई अन्य महत्वपूर्ण बातें जो आपको जानना आवश्यक है। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको इस क्रीम के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Colloidal silver नाम में जो आप सिल्वर नाम देख पा रहे हैं, ये वही सिल्वर है जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, चांदी, जिससे कि हम ऑर्नामेंट्स बनाते हैं। लेकिन पहले के समय में चांदी को ऑर्नामेंट के साथ साथ मेडिसिनल प्रयोग भी लिया जाता था, जो कि टॉपिकल यूज़ में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटीवायरल इन सभी के रूप में प्रयोग लिया जाता था। आज के दिनों में इसी का मॉडिफाइड रूप इसको छोटे छोटे पार्टिकल्स में करके, जिसे हम नैनो पार्टिकल कहते हैं, और साथ में कुछ इंग्रेडिएंट मिला के इसे क्रीम बेस में बना दिया गया है और उसको हम प्रयोग करते हैं। इसी कारण से जिस क्रीम की हम बात कर रहे हैं इसके ऊपर आपको amorphous hydrogel wound dressing with colloidal silver लिखा हुआ मिलेगा। इस क्रीम की अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो ये अलग अलग चार स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जिसमें दो स्ट्रेंथ तो पर्सनल यूज़ के लिए और दो स्ट्रेंथ हॉस्पिटल यूज़ के लिए होती है। जो पर्सनल यूज़ के लिए उसमें पंद्रह ग्राम तथा 50 ग्राम की पैकेजिंग में और हॉस्पिटल यूज़ के लिए 100 ग्राम तथा 200 ग्राम की पैकेजिंग में, क्योंकि हॉस्पिटल में ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए होती है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो जो इसकी पैकेजिंग है तथा जो ब्रांड्स है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग प्राइस होती है। सभी की जो एवरेज प्राइस है मैं आपको स्क्रीन पे दे रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे। अब वीडियो में आगे इस क्रीम के यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि एक टॉपिकल एंटीबायोटिक एंटीवायरल, एंटीसेप्टिक तथा एंटीफंगल के साथ अन्य प्रकार की प्रॉपर्टी रखने वाले क्रीम है। तो इसका प्रयोग जिन जिन बीमारियों में किया जाता है उसे हम जान लेते हैं। बीमारियां जैसे यदि किसी व्यक्ति को वुंड हो गया हो, जिसे हम घाव कहते हैं, वो घाव चाहे बड़ा हो या छोटा हो, कितना ही पुराना क्यों ना हो, उस घाव पे इसको लगाकर उस घाव को ठीक किया जाता है। साथ ही बर्न केस, यदि किसी व्यक्ति को जल गया हो, जलने में चाहे वो आग से जला हो या कोई केमिकल बर्न हो, दोनों ही स्थिति में इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। कोई व्यक्ति है जिसको एक्ने हो गए हो, जो एक्ने येलो हेड के होते हैं, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होते हैं, तो उस एक्ने को ठीक करने के लिए भी यह क्रीम प्रयोग ली जाती है। किसी व्यक्ति को अगर सर्जरी हुई है और सर्जरी के बाद जो वहाँ पे टाके लगे हैं वह बिगड़ गया हो, वहाँ पे घाव हो गया हो, तो वहाँ पे ठीक करने के लिए इसको प्रयोग ले सकते हैं। कोई फ्रेश कट है, चाहे वो डीप हो या सरफेस लियो, उसमें वहाँ लगा सकते हैं। और स्किन की कुछ प्रॉब्लम है जैसे एक्जिमा तथा सोराइसिस, इसमें भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। लेकिन इसका जो मुख्यतः प्रयोग लिया जाता है वो होता है बर्न केसेस में, वह फायर का बर्न हो या केमिकल बर्न, दोनों में, और चाहे वो बर्न थर्ड डिग्री का क्यों ना हो। इस बर्न केस में इस megaheal cream जो colloidal silver cream है, इसका प्रयोग लिया जाता है और बहुत ही अच्छा फायदा देखा गया है। साथ ही यह क्रीम टिश्यू हीलिंग का बहुत अच्छा कार्य करती है, जिस कारण से घाव जल्दी बढ़ता है और घाव बढ़ने के बाद वहाँ पे निशान भी नहीं छोड़ता है, जिससे कि कई बार जब चेहरे पे जल जाता है तो यह क्रीम लगाने की डॉक्टर द्वारा सलाह दी जाती है, जिससे कि उस घाव के कोई निशान नहीं बचे। इस तरह से इस क्रीम के प्रयोग लिए जाते हैं। इसके अलावा भी स्किन से रिलेटेड कोई समस्या हो, जैसे फंगल इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा बिगड़ गया हो और वो घाव का रूप ले लिया हो, वहाँ पे पस पड़ गई हो, वो कच्ची स्किन हो गई हो, तब भी उसको ठीक करने के लिए प्रयोग ले सकते हैं। और हो सकता है इसके अलावा डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर किसी अन्य डिजीज़ में भी इसका प्रयोग ले। अब अगर इस क्रीम के साइड इफेक्ट की बात करें तो हालांकि इसके साइड इफेक्ट ज़्यादातर नहीं देखे गए हैं जब तक इसका टॉपिकल प्रयोग करते हैं, लेकिन कुछ मरीजों में इसका जो साइड इफेक्ट देखा गया है, जिस जगह पे इस क्रीम को लगाया जाता है वहाँ पे स्किन का कलर ग्रे हो जाता है, ये इसका एक साइड इफेक्ट है। इसके अलावा यदि कोई इससे एलर्जिक है तो एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, जैसे स्किन पे रेशेस होना, हाइव्स होना, ब्लिस्टर होना, रेडनेस हो सकती है, सूजन के साथ दर्द और जलन हो सकता है। ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के तौर पर हो सकती है। यदि ये समस्या आपको हो तो तुरंत ही उस क्रीम को उस जगह से हटा लें और अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि उसके लिए आपको प्रॉपर इलाज दिया जा सके, इसकी जगह कोई दूसरी क्रीम आपको लिखी जा सके। और फ्यूचर में जब भी आप डॉक्टर से मिले तो आप ये ज़रूर से बोलें कि हम सिल्वर से एलर्जिक हूँ, सिल्वर से मुझे साइड इफेक्ट होता है। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस क्रीम को किस तरह से लगाया जाता है, कितने दिनों तक लगाया जाता है। इस क्रीम को लगाने से के पहले आपको सबसे पहले जिस जगह पे आपको इस क्रीम को अप्लाई करना है उसे क्लीन करें तथा ड्राई करें, सूखा कर लें। उसके बाद एक रिक्वायर्ड अमाउंट जितनी आपको आवश्यकता है, जितनी एरिया में इन्फेक्ट प्रॉब्लम हो रखी है उतनी क्वांटिटी लें और उस एरिया पर थिक लेयर, एक मोटी सी लेयर बना दें और उसको रगड़े नहीं। और जिस एरिया पर आपने लगाए उसे थोड़ा थोड़ा आधा आधा इंच साइड में भी लगा ले, जिससे कि वो जल्दी रिकवर हो। यह क्रीम लगाने के बाद घाव पर पट्टी भी की जा सकती है और आवश्यकता नहीं होती इसे खुला भी रखा जा सकता है। साथ ही अगर इसकी ड्यूरेशन की बात करें तो सामान्य तौर पर पाँच से सात दिन में छोटे मोटे जो बर्न होते हैं वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन वो ठीक नहीं हो तो इससे लंबे समय पर डॉक्टर दिन में दो बार लगाने की सलाह देते हैं। और यह घाव को जल्दी बढ़ने के लिए और अच्छा रिजल्ट मिलने के लिए इसके साथ कुछ एंटीबायोटिक टेबलेट दी जाती है, वो डॉक्टर की चॉइस पर अलग अलग हो सकती है। इस क्रीम का प्रयोग बच्चों में, बुजुर्गों में तथा एडल्ट में सभी में किया जा सकता है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति जो सिल्वर से कभी पास्ट में एलर्जिक रहा हो तो उसे क्रीम नहीं लगाई जाएगी। साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन है तो उसे ये क्रीम प्रयोग नहीं लेनी चाहिए और बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो तो डॉक्टर की सलाह पे इसका प्रयोग लेना चाहिए। और यह क्रीम लगाने के बाद एक सावधानी आपको रखनी है, अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना है, क्योंकि अगर सिल्वर हमारे शरीर में चला जाए तो कुछ पॉइजनिंग कर सकता है। तो ये कुछ सावधानी रखते हुए इस क्रीम का आपको प्रयोग करना है। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी colloidal silver cream के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली और कि वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें और हमारे चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें, पास के बेल आइकन को दबाएं जिससे सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine user.